हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ विदानत और वेलकाम है आपका टेक्नो विदान चैनल में अब मेरे पास कमेंट्स आने लग गए कि यूटूब के वीडियो अगर हम बनाते हैं इंडोर के अंदर तो हमें किस तरह के लेंस यूज़ करने चाहिए और कौन सा चीप और बेस्ट लें लेंस की अगर आपने इसको पर्चेस करना है तो फ्रेंट्स इस वीडियो को लाज तक जरूर देखें छोटी सी एक अनबॉक्सिंग करूंगा मेरे चैनल की फर्स्ट अनबॉक्सिंग होगी और इसके बारी में मैं डिटेल्स में बताऊंगा उसके बाद आपके लिए डिस इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या आपको चीज़ें मिलने वाली है यह है कैनन का 50 mm जो 1.8 एपर्चर के साथ आता है यहां पर कुछ इसकी डिटेल्स लिखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं प्राइस के बारे में मैं आपको इसका बाद में बताऊंगा क्योंकि प STM माला लेटेस्ट मॉडल है तो इस चीज़ का आप जरूर ध्यान रखे इस समय मैक्सिमम मार्केट में आपको यह STM वाला ही लेंस मिलेगा पुराना लेंस अब बहुत कम जगा मिल रहा है तो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखे अब यहां से मैं इसकी अन्बॉक्सिंग क इसको भी मैं side कर देता हूँ और यह है हमारा prime lens Canon का 1.8 aperture के साथ आप देखेंगे यह lens आपको मिलेगा इसकी अगर मैं build quality की बात करूँ तो आप देखेंगे पूरा plastic body है पर जो इसका mount है वो पूरा metallic है आप देखेंगे पूरा metallic mount है और plastic की body होने की वज़ा से यह बहुत light weight ह इसे carry करना बहुत easy है आप कहीं पर भी carry करके इसे ले जा सकते है चाहे तो आप इसे अपने DSLR के bag में डाले या just आप इसे pocket में भी डालके carry कर सकते है अब यहां देखेंगे friends Canon का आपको यहां logo मिलेगा और इसके अंदर आपको autofocus और manual focus दो option मिल रही है अगर आप autofocus यू lenses होते है उस पर white color का mark होता है उसी से हम DSLR के अंदर touch करके उसे round करते है पर इसके अंदर जो prime lens होते है friends white color का mark नहीं मिलेगा आपको यह light मिलेगी जो red color की है इसी से आपने attach करना है जहां white sign बना होगा DSLR में और इसको आप rotate करके fit कर लेंगे second point है blur effect मतलब background में जो blur effect होता है वह इस lens से किस तरक आता है इस lens के अंदर friends seven blades होते हैं अब blades के होते हैं मैं आपको clear बता देता हूँ जिस lens के अंदर भी जितने ज्यादा blades होंगे उतना blur effect smooth होगा अगर कम blade बाला भी lens होगा friends आपको background blur तो मिलेगा पर उतना smooth नहीं होगा वो थोड़ा sharp होगा तो it means इसके अ लग रहा कि मैंने एक background में क्या रखा हुआ है और 1.8 aperture होने की वज़े से इसका background इतना blur आ रहा है 50 mm lens और 1.8 aperture का यही benefit होता है कि आपको background blur होता है वो बहुत अच्छा मिलता है पर जो मैं आपको यह images दिखा रहा हूँ friends इस image में मुश्किल से 3 यह 4 feet इस subject और background के बीच का distance ह और आप देखेंगे आपको बहुत भी पताने लगेगा कि इसके background में रखा क्या हुआ है अगर आप portrait image के lover है तो friends यह lens basically बना उसी के लिए 50 mm lens 1.8 aperture का अगर आप portrait क्लिक करना चाहते है तो इस lens को जरूर purchase करें पर इसके अंदर friends आपको zoom की option नहीं मिलेगी जैसे कुछ lenses में ह क्लिक करना पड़ेगा image को edit करते हुए आप zoom in zoom out कर सकते है पर lens के अंदर आपको यह option बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली next point है low light performance नॉर्मली आपने देखा होगा friends हम जब वीडियो बनाते है तो indoor के अंदर ही बनाते है और घरों में इतनी तेज light ने होती या तो उसके लिए आप extra light यूज करते हैं या फिर ring lights use करते है उससे आपकी light का effect अच्छा आजाता है अगर आपको camera की manual settings पता है आप एक normal light में भी बहुत अच्छा effect इससे ला सकते है क्योंकि इसका जो aperture है वो 1.8 है उसकी वज़े से इसका mood थोड़ा ज़्यादा खुलता है और light इसके अंदर काफी ज़्यादा जात settings करी थी शायद मुझे kit lens से इतना अच्छा result बिल्कुल नहीं मिलता अब last point है price लगबक 5 महीने से मैं इसे use कर रहा हूँ मैंने इसे Canon outlet से लिया था उस समय मुझे वहां से 8000 उपे का पड़ा था इस समय friends fluctuation होगी जरूर इसके price में इसका best buy link मैं नीचे description में दे दूँगा आप वहां से देख सकते हैं 8000 से साड़े 8000 के बीच में आपको यह lens पड़ेगा पर अगर आप Amazon Flipkart इनकी sale की wait करना चाहते है तो जरूर wait करें definitely उस समय इसके price बहुत down हो जाएंगे पर मेरे हिसाब से यह lens बहुत best है और इसमें मैं आपको sample videos भी दिखा चुका हूँ और sample images अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं करा तो subscribe के button पर click करें और bell icon को press करने के बाद all के ओपर जरूर क्लिक करें ऐसे ही interesting topic के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ तब तक के लिए जय हिन जय भारत